डिप्टी सीएम पे तो कार्रवाई होनी चाहिए, जांच होनी चाहिए, साथ ही साथ मुख्यमंत्री के अंतरात्मा को अपनी जगानी चाहिए। और आप देखिएगा <clears throat> इस पे हम विशेष रूप से इस पे हम प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करेंगे आज, कल और परसों में।
राजनीति में शहमात का खेल लगातार जारी रहता है। कल बीजेपी लगातार तेजस्वी यादव पर हमलावर थी, क्योंकि हाई कोर्ट के आदेश पर तेजस्वी यादव पर एफआईआर होना है, जिसमें उन पर आरोप लगा है कि तेजस्वी यादव ने टिकट के बदले एक शख्स से पांच करोड़ रुपए लिए थे और लगातार बीजेपी ये बता रही थी कि आरजेडी की संस्कृति रही है, लालू यादव भी एक वक्त एमएलए, एमपी और मंत्री बनाने के लिए करोड़ों की उगाही करते थे, लेकिन अब अचानक पूरा पासा पलट गया है। जी हां, तारकिशोर प्रसाद जो इस वक्त बिहार में उप मुख्यमंत्री हैं और अब उनको लेकर एक बड़ी खबर आ रही है और बड़ी खबर ये है कि तारकिशोर प्रसाद ने अपने सगे संबंधियों को बाकायदा तिरपन करोड़ का ठेका दिलवाया था दो हज़ार उन्नीस से बीस के दौर में, जब वो कटिहार से विधायक थे। और इसको लेकर अब बीजेपी कहीं ना कहीं निशाने पर आ गई है और साफ तौर पे JDU के ग्रामीण विकास विभाग मंत्री श्रवण कुमार ने साफ कर दिया है कि मुझे इस जानकारी के बारे में पता नहीं है, लेकिन अगर वाकई में ऐसी घटना हुई है तो दोषी पर कार्रवाई की जाएगी। यानी वो तारकिशोर प्रसाद पर कार्रवाई करने की बात कर रहे हैं। कल तक जो बीजेपी आरजेडी के नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव पर हमलावर थी, जैसे ही ये खबर आई कि तारकिशोर प्रसाद ने अपने बहू और साले और साथ अपने कुछ रिश्तेदारों को तिरपन करोड़ का नल जल योजना से संबंधित ठेका दिया था, और उसके बाद खबर ये आ रही है कि वहां के ग्रामीण इस बात का शिकायत कर रहे हैं कि वो जिन वार्ड में नल जल योजना को लेकर काम किया गया वहां नल है लेकिन जल नहीं, टंकी है लेकिन वो जर्जर स्थिति में है। इसके बाद अब नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने करारा हमला बोला है और साफ तौर पे कहा है कि वो आने वाले वक्त में यानी कल या परसों एक डिटेल तौर पे जो है प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे और तारकिशोर प्रसाद या उनके रिश्तेदार जो लगातार ठेकेदारी करते रहे हैं उन लोगों के काले चिट्ठे को खोला जाएगा। पहले आप सुनिए क्या कुछ कह रहे हैं तेजस्वी यादव।
तारकिशोर जी के सारे चीजें पड़ी हुई हैं। ये मामला जो उनके बेटे और बहू को तिरपन करोड़ रुपए काम देने की है, ये तो जांच का विषय है। इसमें पूरी तरीके से भ्रष्टाचार हुआ है। और आप बताइए, हमने देखा बीजेपी के लोगों को कि बिजनेस करना जो है कोई अपराध नहीं, मतलब बीजेपी के लोग करें कुछ भी तो दूध का धुला हुआ लोग है। आश्चर्य है कि इस डिप्टी सीएम पद जो, जो मिनिस्ट्री है उनके मंत्रालय की भी जांच होनी चाहिए। भाई जिस प्रकार का मामला आ रहा है तिरपन करोड़ रुपए, ये तो एक्सप्लेन करना चाहिए नीतीश कुमार जी को।
और देखिए, बीजेपी के विधायक ने ही कहा था कि बीजेपी के मंत्री बिना घूस लिए हुए ट्रांसफर पोस्टिंग नहीं करते। क्या कार्रवाई हुई? कोई कार्रवाई नहीं की गई। नीतीश कुमार जी मुंह में दही जमा करके बैठे हुए हैं। सृजन घोटाला का फाइल खुल जाता है, नीतीश कुमार जी छुप जाते हैं, डुबक जाते हैं। डिप्टी सीएम पे तो कार्रवाई होनी चाहिए, जांच होनी चाहिए, साथ ही साथ मुख्यमंत्री के अंतरात्मा को अपनी जगानी चाहिए। और आप देखिएगा, <clears throat> इस पे हम विशेष रूप से इस पे हम प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करेंगे आज, कल और परसों में, और हम डिटेल भी लाएंगे क्योंकि हमारे प्रत्याशी ने हमको दिया भी है कि क्या-क्या मामला इनका रहा है, क्या बैकग्राउंड रहा है।
साफ तौर पर एक दिन में पूरा खेल बदल गया है। तारकिशोर प्रसाद अब निशाने पर हैं, इस्तीफे की मांग की जा रही है। कांग्रेस ने भी साफ तौर पे कहा है कि बीजेपी यानी भयंकर घोटाला पार्टी, इसका नाम रख दिया जाना चाहिए। साथ ही साथ ये कहा कि हर घर नल जल योजना की जगह हर नेता ठेका योजना रख दिया जाना चाहिए, क्योंकि नल जल योजना को लेकर लगातार नीतीश कुमार पर भी सवाल उठते रहे हैं। ये सात निश्चय का एक हिस्सा है और नीतीश कुमार का ड्रीम प्रोजेक्ट बताया जाता है। लेकिन 2020 के विधानसभा चुनाव में चिराग पासवान ने कहा था कि सबसे ज्यादा भ्रष्टाचार नल जल योजना में हो रहा है, करोड़ों रुपए की लूट हो रही है और जब उनकी सरकार आएगी, यानी चिराग पासवान कह रहे थे जब लोजपा और बीजेपी की सरकार बनेगी तब वो नीतीश कुमार को जेल भेज देंगे। लेकिन अब सवाल ये उठ रहा है कि नल जल योजना में जो घोटाला हुआ है उसमें बीजेपी के कद्दावर नेता का नाम शामिल है और वो है बिहार के उप मुख्यमंत्री तारकिशोर प्रसाद। हालांकि पीएचईडी के सचिव जितेंद्र श्रीवास्तव का कहना है कि उन लोगों को ठेका मिला था क्योंकि उन लोगों ने सबसे कम राशि में उन ठेकों को पूरा करने का बाकायदा वादा किया था और इसलिए नियमानुसार उन लोगों को ठेका मिला है। लेकिन एक तरफ यह भी दावा है कि उनकी बहू या साले को कहीं से भी आ, नल जल योजना के क्षेत्र में काम करने का योगदान नहीं था। तो बीजेपी की परेशानी अब बढ़ने वाली है। बिहार के उप मुख्यमंत्री तारकिशोर प्रसाद पर एक बड़ा आरोप लगा है और इधर बिहार सरकार नीतीश कोटे से मंत्री श्रवण कुमार ने भी कह दिया कि अगर वाकई में गलती हुई है तो दोषी पर कार्रवाई की जाएगी। जो बीजेपी की परेशानी अब बढ़ने वाली है, जो कल तक तेजस्वी यादव को घेर रहे थे, पद देने के लिए, टिकट देने के लिए, पैसे लेने के मसले को लेकर अब वो खुद निशाने पर आ गए हैं और ये बड़ा आरोप लगा है कि नल जल योजना में Tarkishore Prasad के रिश्तेदार साले, बहू और अन्य रिश्तेदारों को तिरपन करोड़ का छत्तीस प्रोजेक्ट दिया गया था। और खबर ये है कि ग्रामीण लगातार जो है शिकायत कर रहे हैं कि जो नल जल योजना को लेकर काम किया गया उसमें भारी गड़बड़ी है, नल है लेकिन जल नहीं और टंकी है तो वो जर्जर स्थिति में है। तो अब देखने वाली बात हुई कि बीजेपी इसको लेकर कैसे डिफेंड करती है। और तेजस्वी यादव ने कहा है कि कल या परसों वो इसको लेकर एक डिटेल में प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाले हैं, तो हमारी नजर प्रेस कॉन्फ्रेंस पर भी टिकी होगी। जैसे ही कोई नया अपडेट आएगा हम उससे आपको इत्तला करेंगे। आप देखते रहें जनता जंक्शन। बहुत बहुत धन्यवाद।